गाल काव करने भी नाज वहाँ गाल आ गया गायल जिर की सांसें उसकी तहाड से भी ज्यादा भयानक होती है गरुडा मर गया तो और कुछ उसे आती आने में जब तक गरुडा जिन्दा है मैं इस कद्धी के बारे में सोचूंगा कहते हैं न हर पिच्चर में कोई एक होता है तुझे देखकर मुझे आईसा ही लगा कौन हीरो नाइफ दिला केजिअब चैप्टर टू रिलीस से पहले ही सुपर हिट फिल्म कैसे बन गई और इस फिल्म की कहानी क्या है बाहु बली और 2.0 का रिकार्ट कैसे तोडने जा रही है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गरात के फिल्मी गलियारे में केजिअब के पहले हिस्से में हमें कोलार गोल्ड फिल्ड्स में अपना एक छत राज कायम करने वाले गरुणा की कहानी दिखाई गई गरुणा सोने के इस खान का मालिक था और यहां काम करने वाले लोगों पर बहुत अत्याचार करता था रौकी याने की राजा क्रिशप्या बहर एक गरीब घर का बच्चा जिसकी माँ पैसे की कमी से इलाज ना मिल पाने की कारण मर गई लेकिन उसने मरते समय अपने बेटे से बचन लिया कि वो बड़ा होकर बहुत ताकत और पैसा कमाएगा रौकी इनी चीजों की तलास में मुंबई आया और जल्द ही रौकी भाई नाम का एक डौन बन गया उसका बड़ा होता नाम देखकर कोलार खान को हत्याने के लालची लोग उसे गरौणा को मारने के लिए सुपारी देते पहली बारे में फेल होने के बाद रौकी गरौणा को उसके गढ़ में यानि खान में ही मारने का प्लान मनाता है और मार भी देता है पहली फिल्म यहीं खत्म हो गई अधिरा गरौणा का चाचा है सोने की खान के मालिक शूर वर्धन ने अधीरा को नजर अंदाज कर अपनी विमारी के बाद खान को सम्हालने की जिम्मेदारी गर्वा को सौंप देता है। सबास से अधिरा नराश फिल्म के पहले हिस्से में अधिरा का कई जगा जिक आता है जिसमें उसे बहुत ताकतवर और कूर बताया जाता है। रौकी के हाथों गरवा की हत्या के बाद अब अधिरा की नजर भी खान पर है। दूसरी और रौकी भी उस खान पर अपना कबजा चाहता है। इससे उसे बहुत सारा पैसा मिलेगा और ये सब तब संभव हो पाएगा जब उसके पास ताकत होगी। मतलब वो अपनी मा को दि गरवा को मारने की कहानी दिखाई गई थी, इसके आगे क्या होता है और फाइनली कहानी कहां पहुंचती है ये हमें फिल्म के दूसरे हिस्से में देखनी को मिलेगा। लेकिन यहां मेल लड़ाए अधिरा और रौकी के बीच है। इस फिल्म में कन्नट फिल्मों के सुपर स्टार यस अपने रौकी के किरदार को आगे बहाएंगे। इसके अलावा फिल्म के दूसरे हिस्से में स्रीविधी सेठ्थी, संजयदत, रभीना टंडन, अचीवत कुमार, नासर, राम चंदर राजू, अनंतनाग, मालविका अभिनास और वसिष्च नहा जैसे एक्टर भी नजर आएंगे और अभी हाल ही में प्रकास राज को भी इस फिल्म के लिए साइन किया गया और इस फिल्म को डारेट कर रहे हैं प्रसांत नीद, और यह फिल्म आप 13 अक्टूबर को रिलीच होने वाली है, और कहा जा रहा है कि यह फिल्म बाह बली और 2.2 से भी बॉक्स ऑफिस पर कम से कम 3,000 कौन रूपए का बिजनेस करेगी, तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइए यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कितने करोन का बिजनेस कर सकती है